Supreme मीडिया में आप सभी का स्वागत है। हमारे साथ आज यूथ कांग्रेस के जिला महासचिव शिवभान सिंह जी हैं, जो हाल ही में 657 वोट से विनिंग हुए हैं। हमारे स्टूडियो में उनका बहुत बहुत स्वागत है। शिवभान जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार सर। सर मैं पहले ये कहना चाहता हूँ, आज ये पेंडेमिक सिचुएशन जो चल रही है, लोगों को अपील करना चाहता हूँ कि पहले मास्क वगैरह लगाएँ, हाथ अपने रेगुलर टाइम पे धोएँ और जो भी गाइडलाइंस गवर्नमेंट की आई है उसको आप फॉलो करें, ताकि इससे आपकी सुविधा में, आपकी सुरक्षा में काम आएगा और गवर्नमेंट जो भी रेगुलेटरी जारी कर रही है उसको आप फॉलो कीजिए।
और शिवभान जी, पहले तो विनिंग, आप विनिंग हुए हैं, उसके लिए Supreme टीम समाचार परिवार की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभेच्छा।
धन्यवाद साहब।
राजनीति, अभी युवा हो आप, कहाँ से, राजनीति का प्रेरणा स्रोत कौन है आपका?
सर मेरा प्रेरणा स्रोत श्री गुरुदास कामत जी हैं, जिनको मैं अपना प्रेरणा स्रोत मानता हूँ। यूथ के लिए उन्होंने बहुत कुछ किया है। यूथ पूरा जो Mumbai प्रदेश कांग्रेस है, यूथ कांग्रेस है, उनको संचालन करने का काम श्री गुरुदास कामत जी करते थे। हम लोग का थोड़ा दुर्भाग्य है कि हम उनके नेतृत्व में ज़्यादा काम नहीं कर सके। जो भी जितना भी उनको देख के हम सीखे, वही हमारे प्रेरणा स्रोत है।
राजनीति में आने का उद्देश्य क्या था आपका? आखिर राजनीति बहुत सारे फील्ड हैं, अलग अलग तरीके हैं, लोग राजनीति को कहीं अच्छा भी समझते हैं तो कहीं बुरा भी समझते हैं। आपने राजनीति क्यों चुनी?
सर राजनीति एक सबसे अच्छा सेवा का जो सबसे अच्छा काम है मेरे नज़र में, सेवा का जो सबसे अच्छा काम है आपको मिलता है राजनीति में। राजनीति मैंने इसलिए चूज़ की कि मैं चाहता तो अपना जॉब करता, जॉब करके अपनी फैमिली को देखता, बट मैंने अपने लिए नहीं, मेरी फैमिली के लिए नहीं, मैंने अपने नगर, अपने गांव, अपने देश, अपने लोगों के लिए सोचा कि एक आदमी राजनीति में आता है तो उससे फ़ायदा क्या होता है। प्रशासनिक, शैक्षणिक, स्वास्थ्य, वो सब चीज़ों की जानकारी रखता है। आज मेरे यहाँ पे जो करंट सिचुएशन है, हम लोग स्लम में रहते हैं तो वहाँ बाथरूम की बहुत एक बड़ी बस असुविधा है। लोग लोगों को एक शौचालय की व्यवस्था प्रॉपर नहीं है, घर घरों तक नहीं है। इजीली प्रोवाइड कर सकते हैं, गवर्नमेंट कर सकती है, नगर सेवक कर सकते हैं, बट करते नहीं हैं, उनको इंटरेस्ट नहीं है लोगों के अंदर। ये सब चीज़ें लेके मुझे लगा कि मुझे राजनीति में जाना चाहिए। मुझे इससे सेवा का भाव मेरे मन में उत्पन्न होता है कि मैं लोगों की सेवा करूँ। गवर्नमेंट जो भी फंड अलॉट करती है लोगों के लिए, वो अपने जेब से नहीं करती है, वो इनडायरेक्टली टैक्स पेयर्स का पैसा है, इनडायरेक्टली हमारा पैसा है। एक गरीब आदमी भी जीएसटी पे करता है, अगर पाँच रुपये का बिस्किट भी पे कर ले, अगर वो घर के लिए लेता है तो वो टैक्स पे कर रहा है, उसको पता भी नहीं होता है, बट वो भी एक टैक्स पेयर है इंडिया का। तो मैं चाहता हूँ उनका पैसा, एक गरीब आदमी का पैसा उनके ही, उनके यूज़ में आए और सही आदमी के माध्यम से आए। ये ना हो कि बिचौलियापन इतना बढ़ जाए कि लोग अपनी जेबें इतनी भरें, लोगों की लोगों की तकलीफ़ें ना दिखें। और
मैं आपको टोकना चाहूँगा, आप भी स्लम से आते हो, समस्याएँ तो बहुत सारी हैं, अभी आपने खुद बताया। उन समस्याओं के लिए हालाँकि राज्य सरकार में कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना की सरकार होने के बावजूद भी समस्या व्याप्त है, तो ऐसे में आप लोगों का, आप लोगों ने क्या किया है अब तक?
सर अभी एक से दो साल हुआ है सरकार को आके, और ऐसा नहीं है कि एक जादू की छड़ी है और कोई भी गवर्नमेंट आके, चाहे मोदी जी हों, चाहे उद्धव जी हों या किसी की भी सरकार हो, कोई जादू की छड़ी नहीं है एक दिन में सब ठीक हो जाएगा। बट हम जो ग्राउंड पे काम करते हैं, हमारा दायित्व है कि हम लोगों की तकलीफ़ों को बताएँ। अगर हम लोगों की तकलीफ़ों को सही तरीके से सरकार के सामने समीक्ष पेश कर सकेंगे कि ये तकलीफ़ें लोग फेस कर रहे हैं, तो सरकार सक्षम है उनकी सारी समस्याओं का समाधान करने के लिए, और इसीलिए मैं इस राजनीति में उतरा हूँ।
अब तक आपने आपके वार्ड के लिए कौन कौन से मुद्दे उठाए हैं?
मेरे वार्ड में तो मैं बहुत पहले से काम कर रहा था, गटर का मैटर हो या कोई रास्ते का मैटर हो या कोई जो पेंडेमिक सिचुएशन आया उसमें किसी को राशन नहीं मिल रहा है या किसी को किसी और की प्रशासनिक तरह की तकलीफ़ हो, हमने, हम जो भी हो सकता था, जो भी कर सकते थे एक नॉर्मल इंसान के हिसाब से, या हम जो भी उसकी मदद कर सकते थे हमने मदद किया, जो भी कर सकते थे। हम इतने लेवल पे बड़े आज नहीं हुए हैं कि हम हंड्रेड परसेंट सबको सेटिस्फाइड कर सकें, but thirty forty fifty percent हम सेटिस्फाइड करने का काम कर रहे हैं। और अगर हमको कहीं किसी प्रकार का दायित्व मिला प्रशासनिक, तो हम उसको हंड्रेड परसेंट काम करेंगे, क्योंकि हमारे पास आज कुछ है नहीं। हमारे पास हम हैं, हमारा नॉलेज है, लोगों की शक्ति है, लोगों का दर्द है, और हमारे पास कुछ है नहीं। अगर हमारे पास गवर्नमेंट की शक्तियाँ मिल जाए, हमारे पास कोई राइट्स मिल जाए, तो हम लोगों का पूरा काम कर सकेंगे। ये हमको पूरा विश्वास है और इसलिए हम राजनीति में आए हैं।
राजनीति माहौल से कहूँ, चुनाव भी बहुत ही जल्द होने वाले हैं और एक साल नियर अबाउट होगा जो भी हो, चुनाव में उतरेंगे मैदान में?
सर ऐसा है कि मैं भी एक पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करता हूँ।
तो हमारे भी कई वरिष्ठ कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, जो टिकट मांगेंगे, हम भी मांगेंगे ऑब्वियस है, क्योंकि हम भी काम कर रहे हैं। प्रयास यही रहेगा कि जो भी टिकट पाए उसका हम सपोर्ट करें और उसको सही दिशा में लोगों का काम कराएँ। अगर हमारे वार्ड से, जैसे मैं थर्टी नाइन से बिलोंग करता हूँ, कि मेरी यही ख्वाहिश है कि घर घर बाथरूम हो, सीवरेज लाइन बने, जो कि बहुत आउट ऑफ द वर्ल्ड नहीं हो, आराम से हो सकता है, हर घर में बाथरूम हो, सीवरेज लाइन मिले। मेरा यही फर्स्ट फोकस यही है कि अगर इंसान का पेट साफ़ है तो उसकी आधी बीमारियाँ दूर हो जाती हैं, बाकी उसके बाद हम जो कर सकते हैं वो एडिशनल है।
यदि अभी सिचुएशन को देख कर के कहा जाए, मूलभूत सुविधाओं से रिलेटेड ही शौचालय भी आता है, शौचालय की बड़ी समस्या है।
शौचालय एक बहुत बड़ी समस्या है। सबसे बड़ा मुझको कुछ तकलीफ़ें हैं उससे, मुझे अल्सर है, तो मैं बाथरूम की समस्याओं को सबसे ज़्यादा मैं खुद पर्सनली लेता हूँ। मैं खुद बाथरूम अपने घर में बनाया, क्योंकि अगर आठ बजे मुझे नौ बजे जॉब जॉब पे जाना है तो मैं एक घंटा मुझे निकालना पड़ता है मुझे लाइन में लगाने के लिए, बिकॉज़ सब लोग उसी समय पे काम पे जाना है और सबको काम पे जाना है, माने कि सबको लाइन फॉलो करनी है, सब लाइन में जाएंगे, बाथरूम में जाएंगे और एक घंटा वहाँ व्यर्थ होता है। पेट है, तकलीफ़ें होती है, किसी को पेट में दर्द है, क्या है, तो इसलिए मेरा सबसे ज़्यादा फोकस, मेरा जो क्राइटेरिया है स्लम्स के लिए, वो बाथरूम है। अगर आपका स्वास्थ्य सुरक्षित रहेगा तो स्वास्थ्य के बाद शिक्षा आता है, लेकिन पहले स्वास्थ्य है। अगर स्वास्थ्य हमने सही कर लिया फिर उसके बाद हम शिक्षा के लिए सोचेंगे।
और आखिरी क्वेश्चन, एक मैसेज जानना चाहूँगा आपसे, जिन यूथ ने आपको चुनाव में जिताया है यूथ कांग्रेस के, उनके लिए कोई मैसेज देना चाहोगे?
सर, जो भी मुझे सपोर्ट किए, पहले तो उन लोग का मैं आजीवन आभारी रहूँगा। इसलिए आभारी रहूँगा कि मेरे जीवन का पहला Election था, आप लोगों ने जो भी समझ के मुझे सपोर्ट किया, जो भी मेरी हेल्प की, मैं उसके लिए आपका हमेशा ऋणी रहूँगा। दूसरी बात यह है कि मैं चाहता हूँ, मैं राजनीति में आया हूँ, मैं अपना घर भरने के लिए नहीं आया हूँ, मैं जनता का काम करने के लिए आया हूँ। और जनता का काम जनता के पैसे से ही होता है, जो गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी आता है। तो मैं चाहता हूँ कि युवा वर्ग, खासकर युवा वर्ग जो इंडिया में आज 65 परसेंट तक है, युवा वर्ग जागे और अपनी शक्ति को पहचाने, अपनी बेसिक अपनी बेसिक मूल अधिकारों को समझाए कि आपके पास क्या क्या अधिकार है। आप लोकतंत्र में रहते हो, आप तानाशाह देश में नहीं रहते हो। अगर आपको कोई चीज़ गलत लगती है, मैं गलत करूँ, कोई भी गलत करे, आप खुले मन से उसका विरोध कीजिए।
आप बोलिए कि ये गलत है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, आपने बोलना है, यही लोकतंत्र की सबसे अच्छी परिभाषा होगी। आप अगर नहीं बोलोगे, आप मैटर को अपने मन में रखोगे तो कभी सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला है। चाहे बाथरूम की समस्या हो, चाहे आज महँगाई जो बढ़ रही है, जो पेट्रोल वगैरह बढ़ रहा है उसकी समस्या हो, आपको सड़कों पर उतर के बोलना है। ये नहीं सोचना है कि मुझे दस से छः की मेरी जॉब करनी है यार, मेरे पास टाइम नहीं है। यार एक दिन का टाइम आपको निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि आप लोकतंत्र में रहते हो। लोकतंत्र में अगर आप समय नहीं दोगे तो आपके लोकतंत्र में रहने का कोई फ़ायदा नहीं होगा।
बंद कर दीजिए। ये थे हमारे साथ यूथ कांग्रेस के नेता शिवभान सिंह, जिन्होंने बड़ी ही सरलता से अपने विचार प्रकट किए। कैमरामैन महेंद्र चौधरी के साथ रितेश तिवारी, सुप्रीम मीडिया।